पहाड़ पर खतरे की घंटी बज चुकी है। 48 घंटे से ज्यादा की बारिश ने Uttarakhand को पानी पानी कर दिया है। आसमानी आफत से जमीन पर जल प्रलय आ गई है, जिससे लोगों को मुश्किल में डाल दिया है। कई जगह लोग फंसे हैं, उनके रेस्क्यू की तैयारी है। तो अभी ये खतरा टलने की जगह अब बढ़ता ही जा रहा है, क्योंकि नदियों का जलस्तर बढ़ने के कारण संकट गहरा गया है। आप तीन तस्वीरें देख रहे हैं, माफ कीजिए चार तस्वीरें इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं। किस तरह नाले में एक कार बह गई, लोगों की जान जोखिम में है। रामनगर, हल्द्वानी, रुद्रपुर और जोशीमठ से तस्वीरें हमें मिल रही हैं। घरों के बाहर पानी इकट्ठा हो गया है, गांव के आसपास पानी है। नैनीताल, रामनगर और उधम सिंह नगर की भी तस्वीर देखिए कि डैम लगभग ओवरफ्लो की कगार पे था, जिसके बाद गेट खोलने पड़े। और बड़ी खबर रामनगर से, सुंदरखाल गांव में 5 मकान बह गए हैं। सुंदरखाल गांव में तबाही का आलम देखिए, 5 मकान बह गए हैं। कोसा नदी के बहाव में 5 घरों के बहने की खबर आ रही है। रामनगर के गांव में कई लोग सैलाब में फंस गए हैं और सैलाब में फंसे लोगों के रेस्क्यू में प्रशासन जुटा हुआ है। कोसा नदी के बहाव में ये घर आए और ये नदी इन 5 घरों को अपने साथ बहा कर ले गई। वहीं रामनगर में बारिश से संकट गहराया है। यहां कई जगह लोग सैलाब में फंसे हुए हैं और ताजा वीडियो भी सामने आया है, वो वीडियो भी हम आपको दिखाएंगे जिसमें करीब 10 से ज्यादा लोग इस जल प्रलय में फंसे हुए हैं। ये देखिए वीडियो, इन्हें बचाने के लिए अल्मोड़ा से एसडीआरएफ की टीम यहां पर पहुंच रही है। तो रामनगर से ये तस्वीर देखिए आप, आसपास जहां तक नजर जाएगी पानी ही पानी है और जगह जगह इस सैलाब में लोग फंसे हैं।
शासन प्रशासन तुम्हें छोड़ेंगे नहीं हम।
ये छोटे छोटे घर वहां पे हैं और नदी के उस पार, मतलब बहाव के उस पार लोग फंसे हैं और इस पार जो लोग खड़े हैं वो जैसे तैसे उनकी मदद कर रहे हैं कि कैसे उनको पानी के इस पार लाकर उनकी जान बचाई जा सके। तो आसमान से आई इस आफत के बाद किस तरह लोगों का जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है, लोगों की जान जोखिम में आ गई है, वो आप इन तस्वीरों को देखकर अंदाजा लगाइए। लोगों का शोर आप सुन सकते हैं, जहां तहां फंसे हुए लोग हैं, लेकिन आगे जाएं तो जाएं कैसे। एक सैलाब उनके सामने, जल प्रलय नुमा माहौल उनके सामने। आखिर ना तैर कर जा सकते हैं, ना कोई साधन है और बहाव इतना तेज कि इसके जद में जो आए अपने साथ इसे बहा ले जाए।
शासन प्रशासन तुम्हें छोड़ेंगे नहीं हम।
सैलाब में लोग फंसे हैं और एसडीआरएफ की टीम भी जुटी हुई है कि जल्द से जल्द इन लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया जाए। रामनगर की ये तस्वीर इस वक्त हम आपको स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। बारिश के कारण संकट गहरा चुका है, कई जगह पर लोग सैलाब में फंसे हुए हैं। ताजा वीडियो है इस वक्त जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। 10 से ज्यादा लोग बताए जा रहे हैं कि इस जल प्रलय में फंसे हैं और रास्ते पे अलग अलग जगह फंसे हुए हैं और इन्हें बचाने के लिए अल्मोड़ा से एसडीआरएफ की टीम को भेजा गया है। ये टीम भी जल्द वहां पर पहुंच रही है और फिर रेस्क्यू का काम शुरू किया जाएगा।
शासन प्रशासन तुम्हें छोड़ेंगे नहीं हम।